नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में। बच्चों, आज हम लोग क्लास सेवेंथ की NCERT का आठवां चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। जो लेटेस्ट NCERT दी गई है वेबसाइट्स पे ना, उसके हिसाब से हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से ये एट चैप्टर है और चैप्टर का नाम है आपका Eighteenth-Century Political Formations। अब थोड़ा सा बैकड्रॉप पहले आपको याद दिलाता हूं ताकि आपको समझ में आए कि चैप्टर का कनेक्शन कहां से है। मैंने आपको दिल्ली सुल्तानों के बारे में पढ़ाया था, हाँ सर पढ़ाया था। फिर मैंने आपको मुगलों के बारे में पढ़ाया था, याद करिए। और जब मैं मुगल्स को पढ़ा रहा था दोस्त, तो वहां पर मैंने आपको अकबर की मनसबदारी सिस्टम के बारे में पढ़ाया था। और मैंने एक पॉइंट ये कहा था कि अकबर के समय तक तो चीजें बहुत अच्छी थी, ये, ये सिस्टम अकबर के द्वारा इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन जब तक औरंगजेब का पीरियड आया तब तक नंबर ऑफ मनसबदार्स बहुत ज्यादा बढ़ चुके थे। और आप आज देखोगे कि यही मनसबदार अब पावरफुल होने लग गए। जो सूबेदार थे, जो एक्चुअली रेवेन्यू और फौजदारी यानी मिलिट्री को देखा करते थे, वो पावरफुल होने लग गए। और यही एक रीजन बन जाता है साथ में for the decline of the Mughal empire, ठीक है। तो मुगल के राजा एक कठपुतली की तरह होने लगे थे, एक पपेट्स की तरह हो गए थे, उनके नोबल्स उनको कंट्रोल करने लगे थे। ये जो ईरानी और तुरानी थे ना, ये तुरैया जो लोग थे, ईरानी तुरई, ईरानी तुरानी, ये सब पावरफुल हो गए, इनके नोबल्स पावरफुल हो गए और मुगल्स इस, इनके आगे एक पपेट, एक कठपुतली की तरह काम कर रहे थे। ये सब चीजें हम लोग आज यहाँ पढ़ेंगे, बहुत ब्रीफ में दिया गया है, ज्यादा कुछ है नहीं, लेकिन उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि आज चैप्टर का थ्रो, अ, कैसे होने वाला है। तो जब हम आज शुरू करेंगे, सबसे पहले क्राइसिस ही पढ़ेंगे मुगल एम्पायर की, कि मुगल एम्पायर के डिक्लाइन का क्या रीजंस है, और जब मुगल एम्पायर डिक्लाइन हो रहा था तो पैरेलल कौन-कौन सी वो पॉलिटिकल फॉर्मेशंस होने लगे, जैसे सिखों के द्वारा खालसा बनाया गया, मराठाओं की बड़ा यहाँ पर साम्राज्य सामने आया, जाट्स का आया, राजपूत का आया, तो ये सब चीजें ग्रो होने लगी जब एक सेंट्रल पावर डिक्लाइन करी। ऑब्वियसली बात है, हमेशा यही होगा, एक सेंट्रल पावर डिक्लाइन करेगी तो रीजनल पावर्स ग्रो करेंगी, होता ही होता है। आप पॉलिटिकली स्ट्रांग हैं अगर सेंटर पे तो रीजनल पावर कुछ नहीं कर सकती, लेकिन रीजनल पावर अगर आप पॉलिटिकली स्ट्रांग वीक हो रहे हैं तो रीजनल पावर्स डेफिनेटली प्रॉब्लम करेंगी। कहीं भी history उठा के देखिए यही हुआ है। और पॉलिटिकली क्यों वीक होंगे? डेफिनेटली कुछ ना कुछ रीजन, लड़ाई आप कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब एडमिनिस्ट्रेशन इतना बेकार हो गया था औरंगजेब के आते आते कि भाई इकोनॉमी बेकार हो रही थी, कोई चीजें ढंग से एडमिनिस्टर नहीं हो रही हैं, तो भैया तख्ता पलट तो होना ही होना था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। चलिए देखिए, सबसे पहली चीज जो हम यहाँ पर मैं आपको बता, बताऊंगा, जो NCERT आपको बता रही है, वो ये कि जो मुगल्स थे उनकी बेटा जो बाउंड्रीज थी अभी तक, वो बाउंड्रीज अब रीशेप होने लगी। यानी ऑब्वियसली बात है, अब मुगल्स का उतना ज्यादा कंट्रोल रहा नहीं अपने एरियाज पे, तो उनका जो एरिया था वो भी कम होने लगा, तो उनकी बाउंड्रीज रीशेप हुई। सवाल ये आता है वाई मुगल्स की बाउंड्री रीशेप क्यों हुई, वाई? इसका पहला रीजन, दो रीजन है बेसिकली। एक रीजन जो आपके NCERT में बताया गया, दोनों रीजन मैं आपको यहां बता देता हूं, सिंपल सिंपल से। पहला रीजन ये है, फर्स्ट, जो किंगडम्स थे, जो अभी तक छोटे थे, छोटे मंझौले किंगडम्स थे, अब वो किंगडम्स आजाद हो रहे थे और ऐसे बहुत सारे किंगडम्स का इमरजेंस हो रहा था। तो सेंट्रल पावर गेटिंग वीक, उससे रीजनल पावर गेटिंग स्ट्रांग, ठीक है ना। पहला रीजन लिख लीजिए, emergence of, emergence of independent kingdoms, emergence of independent kingdoms, ठीक है। इंडिपेंडेंट किंगडम्स का यहां पर खूब इमरजेंस हुआ और आप देखोगे इनफैक्ट इसमें भी आपको देखने को मिलेगा कि 1707, 1707, यानी कि after the death of Aurangzeb, after death of Aurangzeb, Aurangzeb की डेथ के बाद से लेकर टिल 1761, वेरी इंपॉर्टेंट ईयर, बताइएगा मुझे इस इंपॉर्टेंट ईयर में क्या हुआ था, कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी। इस पीरियड के बेस में आपको देखने को मिलेगा कि जो मुगल्स हैं उनकी बाउंड्रीज यहाँ पर काफी रीडिफाइन हो गई और वो उनकी बाउंड्रीज यहाँ पर कम होने लगी, उनका टेरिटरी कम होने लगा। दूसरा रीजन ये था कि जो ब्रिटिश कंट्रोल था वो बढ़ रहा था काफी ज्यादा। ब्रिटिश कंट्रोल जो है आपका जो नॉर्थ ईस्ट का एरिया था वहां पर काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहा था, सॉरी नॉर्थ का जो एरिया था, नॉर्दर्न इंडिया का एरिया था, वहां पर बढ़ रहा था ईस्टर्न इंडिया में, ठीक है। तो जो इनफैक्ट आप नॉर्थ की जगह साथ में लिख लीजिए, जो ईस्टर्न एरिया था वहां पर कंट्रोल ब्रिटिश का बढ़ रहा था। तो हमने तो देखा ही है, तो ये चीज जो है वो हम आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। ये वाला हम आज के क्लास, अ, इस ये चैप्टर नंबर 8 में पढ़ने वाले हैं। इसके बारे में डिटेल से यहाँ पर डिस्कस करेंगे किस प्रकार से इमरजेंस हुआ इंडिपेंडेंट स्टेट्स का। मैंने बताया राज, राजपूत हो गए, सिख्स हो गए, मराठा हो गए, और मैंने जाट की बात करूंगा, और ब्रिटिश कंट्रोल जो है इंक्रीज हुआ, इसको हम और डिटेल से जाके पढ़ने वाले हैं क्लास 8 में। ये क्लास 8 का पूरा कहानी यहां पर रहेगा। पॉइंट क्लियर है? इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग यहां पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए प्लीज गिव द हेडिंग, अब आगे हेडिंग डाल दीजिए। First please give the heading, very important, crisis in Mughal empire, crisis in Mughal empire. अब मुगल एम्पायर में क्राइसिस आने का क्या कारण था? अभी जो मैंने कारण बताया वो तो ये कि बाउंड्रीज रीडिफाइन क्यों हुई, दो बड़े रीजन थे। पहला बड़ा रीजन था कि इमरजेंस होता है इंडिपेंडेंट किंगडम्स का, है ना, इंडिपेंडेंट किंगडम्स का, और दूसरा बताया कि ब्रिटिश का कंट्रोल बढ़ने लगा। लेकिन अब बात यह है कि जो मुगल एम्पायर में क्राइसिस आई क्यों, इसके दोस्त यहां पर तीन इंपॉर्टेंट रीजंस हैं, उसको बस एज इट इज नोट कर लीजिए, आपका काम यहां पर आसानी से हो जाएगा। चलिए आइए, एज इट इज नोट करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट, चलिए पहला पॉइंट, पहला पॉइंट है कि औरंगजेब जब था तो उसने बहुत लंबी लंबी लड़ाइयां लड़ी डेक्कन में जाके, और इसकी वजह से बहुत सारा मिलिट्री रिसोर्स और बहुत सारा उसने अदर टाइप का रिसोर्स वेस्ट कर दिया इन लड़ाइयों में। That is why one of the biggest reasons बना मुगल के डिक्लाइन का। मैंने हमेशा आपको बताया कि अगर आपकी इकोनॉमी खराब हो जाएगी तो फिर आपका एम्पायर गिर जाएगा। आप अपने ऊपर अप्लाई करके देखो, अगर आपकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है, यानी कि अगर आप अच्छा कमाते नहीं हो, तो भाई दुनिया में आपको कोई नहीं पूछेगा। ये जो बस कहने वाली बात है कि इंसान की इज्जत होती है, कोई इज्जत नहीं होती है इंसान की, सीधी बात है। आप पैसा कमाओगे, आपके पास आपके पास आप इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो तो लोग मजबूर हो जाएंगे फिर आपको इज्जत देने में। ये होता है, प्रैक्टिकली होता है। घर में देख लो, एक अगर आपके घर में रिश्तेदारी में एक का लड़का आईआईटीएन हो गया, एक का लड़का आईएएस बन गया, एक का लड़का डॉक्टर बन गया और एक का लड़का कुछ नहीं बना, तो क्या उन दोनों को वेटेज मिलेगा सेम फैमिली के अंदर? नहीं मिलता है, प्रैक्टिकली नहीं मिलता है। ठीक है, कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है, लेकिन प्रैक्टिकली नहीं मिलता है। इसलिए आपका इकोनॉमी स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग हो गई तो आपका एम्पायर अपने आप स्ट्रांग होगा। आप घर में जाओगे, खड़े हो जाओगे, चार लोग कुर्सी छोड़ देंगे आपके लिए, अरे अरे भैया आओ आओ, समझ रहे हो? तो पावर होगी, आईएएस अधिकारी है। तो क्राइसिस में क्यों आया मुगल एम्पायर? क्योंकि औरंगजेब जो था, औरंगजेब औरंगजेब बहुत लंबी लड़ाइयां लड़ गया, ठीक है, long battles, long war in Deccan, और इसकी वजह से हमको देखने को यह मिला कि बहुत सारा रिसोर्सेज, कौन सा, चाहे वो मिलिट्री रिसोर्स हो उसके किंगडम, उसके एम्पायर का, चाहे वो फाइनेंशियल रिसोर्स हो, ये दोनों ही रिसोर्स डिक्लाइन होते आपको दिखेंगे। क्लियर हो गया पहला reason. Second reason, second reason ये था कि जो मुगलों का अब यहां पर एम्पायर था उसमें एडमिनिस्ट्रेशन कमजोर हो रहा था। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ठीक है, लिखिएगा breakdown, breakdown of efficient administration, efficient administration, जो तगड़े तरीके से अभी तक एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा था अब वो यहां पर ब्रेकडाउन होना शुरू हो गया था, ठीक है। और मैंने आपको इसका एग्जाम्पल भी दिया, मैंने कहा कि भाई कि जो मनसबदार थे अभी तक वो पावरफुल होने लगे थे। मनसबदार अब क्या होने लगे, ये पावरफुल होने लगे और ये अपनी पावर को एग्जर्ट कर रहे थे कि भैया हम ताकतवर हैं। और दूसरा, आपके जो यहां पर सूबेदार थे, सूबेदार मतलब जो गवर्नर्स थे, ये बेसिकली आपकी रेवेन्यू, ये आपका रेवेन्यू और ये आपका मिलिट्री, यानी कि जिसको हम बोलते हैं हिंदी में दीवानी, दीवानी और फौजदारी, इन दोनों को देख रहे थे।
अब सोचो, इन सूबेदार के पास दीवानी और फौजदारी दोनों के पावर्स हैं, तो भाई पैसा भी है, ऊपर से मिलिट्री भी है, तो पावरफुल तो होना ही था। तो अभी तक जो एडमिनिस्ट्रेशन बड़ा तगड़ा चल रहा था अकबर के टाइम तक और वो उस पर अपना सुपरविजन रख पाता था, वो काम औरंगजेब और उसके बाद नहीं हो पाया। तो जो अभी तक सूबेदार थे, जो अंडर कंट्रोल थे, उनके पास रेवेन्यू भी हो गया, पैसा भी है और ऊपर से मिलिट्री भी है, दोनों साथ में हैं। उन्होंने कहा कि भैया हम एकदम अलग पावरफुल स्टेट बनेंगे, अपनी पावर को एग्जर्ट करने लगे। क्लियर हो गया? First reason Mughal empire crisis का, औरंगजेब की बहुत लंबी लड़ाइयां डेक्कन में, लड़ता रहा वो, लड़ता रहा डेक्कन में। और डेक्कन वो ये नहीं समझ पाया कि डेक्कन में अगर घुस रहे हो तो डेक्कन ही किसी राजा से आप दोस्ती कर लीजिए पहले ना, टेरेन बड़ा खतरनाक है डेक्कन का और वहां पर आसानी से हर कोई नहीं पहुंच सकता। दिक्कत यही गलती करी उसने यहां पर डेक्कन में घुस के, और वो डेक्कन में रहा, लड़ता रहा, लड़ता रहा, भागता रहा, भागता रहा, ये दिक्कत उसने करी। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट, फिर उसके बाद point number C, third point C, third point जो आपकी NCERT कहता है वो है कि अब मुगल एम्पायर में बहुत ज्यादा रिबेलियन देखने को मिलने लगा, यानी कि लोग रेबल करने लगे थे, लोग विद्रोह कर रहे थे। और रेबेलियन किसका था? पीजेंट्स का और जमींदार का। आज समझ में आ गया? थर्ड सर, थर्ड पॉइंट लिखिएगा, रेबल या फिर रेबेलियन। किसका रेबेलियन? एक तरफ रेबेलियन आपको मिल रहा था पीजेंट्स का और दूसरी तरफ रेबेलियन मिल रहा था आपको जमींदार्स का, जमींदार्स का। ठीक है, और इंपॉर्टेंट यह है कि ये रेबेलियन हो क्यों रहा था? एक तो रीजन था दोस्त टैक्सेशन की वजह से, टैक्सेशन का बढ़ना, और दूसरा रीजन क्या था? दूसरा रीजन पीजेंट्स और रेबेलियन होने का, एक तो बताया NCERT ने टैक्सेशन, दूसरा कि जो पावरफुल चीफ एटियंस थे इन गांव जमींदार के, जमींदारों में जो पावरफुल लोग थे वो अपनी इंडिपेंडेंस को एग्जर्ट कर रहे थे। ठीक है, वो और अपना इंडिपेंडेंट होना चाहते थे। ठीक है, तो नोट करिएगा, पावरफुल चीफेटेंस ये क्या चाहते थे? वो कंसोलिडेशन करना चाहते थे, यानी कि अपना साम्राज्य और स्ट्रांग करना चाहते थे, जो एरिया अभी वो लोग देख रहे थे उसको ताकतवर बनाना चाहते थे। ये था reason for the crisis in Mughal empire. पहला रीजन बता दिया, औरंगजेब की बहुत लंबी लंबी लड़ाई है डेक्कन में, जिसकी वजह से फाइनेंशियल और मिलिट्री रिसोर्स खत्म हो गया, ड्रेन होने लगा। दूसरा रीजन, जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो ब्रेकडाउन होने लगा। रीजन कि भैया मनसबदार पावरफुल हो गए थे और वो अपना इंडिपेंडेंस एग्जर्ट करने लगे, मतलब अपने आप को पावरफुल कहने लगे। और दूसरा सूबेदार। बात समझ में आ गया? ठीक है, नेक्स्ट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, वेरी सॉरी, हाँ इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
नोट करिएगा, उसके बाद नोट करिएगा, अंडर दी, प्लीज नोट करिए, under the, already under the severe pressure from all sides, already under the severe pressure from all sides, हर तरफ से सीरियस प्रेशर होने के बाद भी, बाद already under the severe pressure from all sides, हर तरफ से मुगल साम्राज्य को प्रेशर बन रहा था। The empire was further weakened by competition amongst the nobles. Empire यानी कि साम्राज्य में और दिक्कतें तब बढ़ गईं जब नोबल्स आपस में लड़ने लग जाते हैं, ठीक है। So the Mughal empire it was already under severe pressure, बहुत प्रेशर था मुगल एम्पायर पे, और ये प्रेशर तब ज्यादा बढ़ गया। भाई प्रॉब्लम देखो आप, problem, everything is in problem, finance is in problem, military is in problem, administration is in problem, और ऊपर से रिबेलियन, हर चीज दिक्कत में, crisis and crisis Mughal empire में। और ऐसे समय पे जो उनके खुद के लोग थे नोबल्स, वो आपस में लड़ने लग जाते, तो जो कुछ भी था बैकबोन वो भी खत्म हो गया। प्लीज नोट करिए, प्लीज लिखिए, मैं आपको डिक्टेट कर चुका हूं, उसी के आगे मैं लिख रहा हूं कि जो नोबल्स थे वो दो कैटेगरी में थे। भाई नोबल्स आपस में लड़ने लगे, ठीक है, nobles fight amongst themselves, fight amongst themselves, आपस में लड़ने लगे। और ये दो नोबल्स जो थे, ये नोबल्स दो कैटेगरीज में थे, टू कैटेगरीज, टू या टू कैटेगरीज की जगह लिखिए कि ये नोबल्स दो ग्रुप्स में डिवाइड हो गए थे। कौन कौन से ग्रुप थे बताया मैंने आपको, एक था भैया ईरानी, समझ में आ रहा है ईरान से आ गए, दूसरे थे तुरानी, ओ भाई साहब टर्किश डिसेंडेंट्स। तो ये लोग आपस में लड़ने लग गए कि हम सुपीरियर, हम सुपीरियर, हम नोबल, हम नोबल। और इनफैक्ट आप देखोगे कि ये इतने पावरफुल हो गए कि जो लेटर यहां पर मुगल्स थे वो मुगल इन लोगों के पपेट हो गए, ठीक है। तो चाहे इनका हो चाहे इनका हो, लेटर मुगल्स जो थे, later Mughals, later Mughals are basically puppets, puppets in hands of either these two, in hands of either of two, either of two और बोथ। या तो किसी एक के पपेट हुआ करते थे या ये दोनों के पपेट्स थे। भाई अपन कह सकते हैं कि किसी एक के पपेट थे, किसी एक के पपेट्स थे। ये बात समझ में आ गया। प्रॉब्लम और बढ़ती जाई जब उनके नोबल्स जो आपस में लड़ने लग गए और वो दो ग्रुप्स में बढ़ गए, ईरानी और तुरानी, और ये इतने पावरफुल हो गए कि जो लेटर मुगल्स आए, यानी मुगलों के बाद के जो राजा आए, वो पपेट हो गए इन दोनों के हैंड्स में। और लेटर मुगलों ने तो हद कर दी, लेटर मुगलों ने तो ऐसी ज्यादा वो करी, पपेटगिरी दिखाई, इतने बुरे बुरे कठपुतली बन गए कि बहुत बुरा ह्यूमिलेशन किया गया इन लेटर मुगल्स का, बहुत बुरा। लगा ही नहीं रहा था कि वही मुगल के राज मुगल के एम्परर्स हैं जो पहले के मुगल हुआ करते थे, इसलिए उनको लेटर मुगल्स कहा, लेटर मुगल्स हम बोल रहे हैं कि बाद में जो मुगल्स आए, क्या हुआ भाई कि ये इनका वर्स्ट ह्यूमिलेशन हुआ। ये जो लेटर मुगल्स हैं, समझिएगा, लेटर मुगल्स, इनका क्या हुआ, वर्स्ट ह्यूमिलेशन हुआ, बहुत बुरी। अब वर्स्ट ह्यूमिलेशन बोल रहे हैं, ह्यूमिलेशन समझ रहे हो, बहुत बुरा, बहुत बुरा हाल किया गया मुगलों का, लेटर मुगल्स का। फर्स्ट ह्यूमिलेशन क्या किया गया होगा, क्या किया गया होगा, बोलो उनको एकदम बुरा बुरा हाल, कपड़े वपड़े उतरवा दिए, घुमा रहे हैं एकदम, घूमो जाके, नंगा नाच करवा रहे हैं, इतना बुरा ह्यूमिलेशन किया होगा। किताब तो लिख नहीं सकती ना ये सब बातें, लेकिन आप सोचो लेटर मुगल्स, लेटर मुगल्स का वर्स्ट ह्यूमिलेशन क्या किया कर सकते हैं। अब वर्स्ट ह्यूमिलेशन में यहां पर दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें निकल के आती हैं। एक प्रकार का वर्स्ट जो किताब बता सकती है, बता रहा हूं आपको, एक ह्यूमिलेशन तो था असैसिनेशन। भाई साहब मुगलों के बादशाहों का अब असैसिनेशन होना शुरू हो गया। यही नोबल्स जो अभी तक मुगलों के अंडर यहाँ काम कर रहे थे, यही नोबल्स अब वही असैसिनेशन कर रहे हैं। और फर्रुख सियार का असैसिनेशन हुआ अलॉन्ग विद आप देखोगे आलमगीर टू। दो ऐसे यहां पर नाम आते हैं, एक आता है फर्रुख सियार, सुना होगा आपने इसका नाम, इसको हम लोग डिटेल से आगे वाले लेक्चर से पढ़ेंगे। और दूसरा आलमगीर टू। ये तो चलो ठीक है कि आपने इंसान को मार दिया, खत्म कर दिया, चलो ठीक, बात समझ में आती है, लेकिन इंसान को अंधा कर देना, चाकू भोग के अंदर कर देना, दूसरा वर्स्ट ह्यूमिलेशन ब्लाइंडेड, ब्लाइंड कर दिया। किनको किनको, किस किस को ब्लाइंड कर दिया? एक तो आपको मिलेगा वेरी इंपॉर्टेंट नाम शाह आलम टू, जिसको हम बाद में पढ़ेंगे, शाह आलम टू, मैं कहानी बताता हूं आपको इसकी, शाह आलम टू। और दूसरा आपके NCERT कह रहा है अहमद शाह, अहमद शाह। अब जो नोबल था गुलाम कादिर, गुलाम कादिर जो है वो गया इस, इस मुगल के टेरिटरी में पहुंचा, उसके घर में, और जाके पूरा ट्रेजरी खोजने लग गया, कहां रखा हुआ है 250 मिलियन। अब नहीं मिल रहा उसको 250 मिलियन। और गुलाम कादिर, ये आपका वर्ड, ये आपका नाम नहीं आया NCERT में, लेकिन मैं आपको कहानी बता रहा हूं कि गुलाम कादिर वो सर्चिंग फॉर द ट्रेजरी, और ट्रेजरी नहीं मिल, नहीं मिल रही थी तो और इरिटेट हो रहा था। और इस जब वो इरिटेट हो रहा है तो भैया एक तो वो ऐसे ही परेशान है, लेकिन एम्परर ने कोशिश करी कि इसको गुलाम कादिर को एलिमिनेट कर दें, यानी कि मार दें उसको, और उसके एलाइज को भी मार दें। भाई एक तो तुम उसको ट्रेजरी नहीं दे रहे हो, ठीक है, गुलाम कादिर ट्रेजरी नहीं मिल रही, वैसे ही बौखलाया हुआ है, अरे इरिटेटेड है, ट्रेजरी नहीं मिल रही, ऊपर से तुम उसको एलिमिनेट करने की कोशिश कर रहे हो, उसके एलाइज को कह रहे हो, उसको एलाइज को एकदम सुपड़ा साफ करने की कोशिश कर रहे हो। दिस वाज इनफ। और फिर गुलाम कादिर ने अपनी अफगानी चाकू निकाला, बढ़िया धार वार उसमें लगाया और शाह आलम टू की आंख में भोंक दिया और उसको अंधा कर दिया।
गुलाम कादिर गए शाह आलम के घर, शाह आलम गए गुस्साए, गुलाम कादिर धर के चिमटा भोग दीन, शाह आलम गए अंधियाए। समझ रहे हो? तो कहानी कुछ इस प्रकार की है। यहां पर नाम जो मैं बोल रहा हूं गुलाम कादिर आपके NCERT में नहीं है, लेकिन मैं आपको ये कहानी बता रहा हूं कि Ghulam Qadir he was basically searching for the treasure, treasury, और वो ट्रेजरी उसको मिल नहीं रही थी, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा क्या हो रहा था, इरिटेट हो रहा था। And at the same time Shah Alam ने कोशिश करी कि इसको एलिमिनेट कर दें, हटाओ, साफ करो, सब पूरा साफ कर दो। गुस्सा आ गया, उठाया उसने अफगानी चाकू, अफगानी जलेबी सुने हो गए, लेकिन अफगानी चाकू यहां निकाला उसने, बढ़िया उस पर धार लगाई और खा के आंखों में भोंक दिया। Shah Alam two blinded. Same was with Ahmad Shah, इसकी भी कहानी अलग है, कभी और डिस्कस करेंगे। लेकिन लेटर मुगल्स के साथ क्या वर्स्ट ह्यूमिलेशन हुआ, एक टाइम पे जो एक बहुत बड़ा साम्राज्य एम्पायर बना के बैठे थे, उनके साथ क्या सुलूक हो रहा था, ये देखिए आप। Later Mughals assassination Farrukh Siyar and Alamgir two, and here blind blinded Ahmad Shah and Shah Alam two. बात समझ में आ रही है कितनी हालात इस वक्त यहां पर टोटल खराब हो चुके हैं। तो कंसोलिडेशन यहां पर हो रहा था, आपको कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है कि जो प्रोविंसेस के गवर्नर थे, जो सूबेदार थे, जो चीफेटियंस थे, वो स्ट्रांग हो रहे थे, ठीक है, और इसी वजह से मुगल एम्पायर जो है यहां पर डिक्लाइन कर रहा था। लेकिन अब आप जरा समझिए, इसको नोट कर लीजिएगा, सिनारियो देखिए, सिनारियो किताब में नहीं मिलेगा लेकिन मैं आपको बता रहा हूं। सिनारियो देखिए जरा, एनालाइज करिए जरा, एनालिटिक एनालाइज ये हो रहा है यहां पर हमको। अब मैं क्या एनालाइज कर पा रहा था जब मैं पढ़ रहा था, आपको भी सीखना चाहिए ऐसे ही। एनालिटिक, एनालिटिकल स्किल्स जो है ये आपके पास भी होनी चाहिए। जब कोई पैराग्राफ पढ़िए तो ये एनालाइज करिए कि ये किस बारे में बता रहा है। मैंने कई बार, अ, NCERT की यहाँ पर पिक्चर्स लगाई, स्क्रीनशॉट्स लगाए, तो बच्चे कह रहे हैं सर आप ऐसे मत पढ़ाया करिए, आप अपने ओरिजिनल तरीके से पढ़ाइए। मैं एक्चुअली वो स्क्रीनशॉट जानबूझ के लेके आया ताकि आपको ये बता सकूं कि उस आपको जब पढ़ना है तो आपको ये एनालाइज करना है कि उसमें लिखा किस बारे में है, उस, उस पैराग्राफ को आपको समराइज कर लेना है। मैं आज आपको, मैं आज आपको फ्लो चार्ट भी बनाऊंगा और पैरेलल में आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाऊंगा, ताकि आप ये एनालाइज करो कि जब मैं पढ़ रहा हूं तो मैं आप, मैं कैसे एनालाइज कर रहा हूं, ताकि भाई आज मैं हूं ना हूं, कल आप, मैं आज मैं हूं कल ना हूं आपके साथ, तो भाई कम से कम आप पढ़ाई तो कर सको। आपको मैं ये सिखा पाऊं कि पढ़ना कैसे है, NCERT को पढ़ने का तरीका आपको आना चाहिए, ये मेन हो जाता है दोस्त। मतलब ये थोड़ी है कि आसिम सर हैं तो आप पढ़ रहे हो, आपको फ्लो चार्ट चाहिए, मैं नहीं हूं तो भी आप पढ़ पाओ, आप history के अलावा भी बाकी सब्जेक्ट में वो चीज अप्लाई कर पाओ। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, पढ़ना कैसे है ये पढ़ाना चाहता हूं।
क्योंकि यार हर चीज़, चाहे history हो, चाहे पॉलिटी हो, चाहे Geography हो, चाहे करंट अफेयर्स हो, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे एनवायरनमेंट हो, कुछ भी हो, हर चीज़ की बुक्स आपकी मार्केट में अवेलेबल हैं। सारा कंटेंट पड़ा हुआ है, सारा कंटेंट। तो टीचर की ज़रूरत क्या है आपको? टीचर का मतलब ही ये होता है जो आपको पढ़ना सिखा दे, कंटेंट थोड़ी। ये तो हर कोई बता सकता है। मैं पढ़ा रहा हूं यूट्यूब पे भतेरे लेक्चर पड़े हुए हैं जो आपको कोई भी पढ़ा सकता है, आप किसी से ही पढ़ सकते हो। लेकिन क्या फर्क है दोनों टीचर्स में, आपको किससे सिंक बैठ रहा है ये इंपॉर्टेंट है। तो वो डिपेंड करेगा कि गुरु या टीचर जो आपका है वो आपको कैसे सिखा रहा है, पढ़ना कैसे है ये पढ़ाना है। क्योंकि आईएएस अधिकारी हो जाओगे, कोई चीज समझ में नहीं आएगी तो टीचर को थोड़ी ढूंढोगे, ये थोड़ी कहोगे कि भैया फ्लो चार्ट बना दो उस प्रॉब्लम का, मैं समझ, समझ पाऊंगा। Then you have to analyse the problem yourself. आपको प्रॉब्लम्स को खुद एनालाइज करना पड़ेगा। वो चीज डेवलप करो। यही चीज बेसिक्स हैं, यही आपका फाउंडेशन चैनल है कि आपको कैसे फाउंडेशन बनाना है अपना, ये तरीका है। कल को हिंदू पढ़ोगे, अब हिंदू एडिटोरियल देख रहे हैं साहब, अरे कम से कम हिंदू अपने आप पढ़ना भी तो सीखो। नए वर्ड्स के अराउंड आओगे, उनको सॉल्व करना, उनको समझना आना चाहिए, ठीक है। सिनारियो देखो, सिनारियो एनालाइज कैसे कर रहे हैं। देखो एक तरफ पॉलिटी कैसी है, पॉलिटी इस वक्त जो हमने हालात बताए अभी तक, औरंगजेब लॉन्ग लड़ाई लड़ रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन खत्म हो गया है, तीसरा रेबेलियन हो रहा है, ऊपर से आपने देखा कि नोबल्स आपस में लड़ रहे हैं। इसका मतलब पॉलिटी जो उस वक्त की है वो अब अनस्टेबल हो रही है। और दूसरा आप इकोनॉमी देखिए, पॉलिटी खत्म और इकोनॉमी भी इस वक्त पूरी तरह से डिक्लाइन कर रही है, ठीक है ना। Economy is in crisis, clear. Economy crisis में ऊपर से पॉलिटी अनस्टेबल, ऐसे में क्या होगा, ऐसे में क्या होगा? आप अगर मुझे खुद एनालाइज करो, खुद पढ़ो, मैं वही बता रहा हूं, खुद पढ़ो। आप अगर मान लीजिए एक व्यक्ति, आप अगर अच्छा नहीं कमाते हैं और एक व्यक्ति जो अच्छा कमाता है, या आप अच्छा नहीं कमाते हैं मान लीजिए, तो यार ये बताओ, अगर तुम्हारी इकोनॉमी खराब है तुम्हारी पॉलिटी भी खराब होगी। और अगर ऐसा हुआ तो जाहिर सी बात है कि तुम्हारा एडवांटेज कोई दूसरा ले जाएगा। तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, ठीक है, अब तुम जो है इंप्रेस नहीं कर पा रहे हो, गर्लफ्रेंड है ठीक है बन गई, लेकिन तुम, तुम्हारे पास इकोनॉमी नहीं है, अब कैसे खिलाओगे गर्लफ्रेंड को? पॉलिटी तुम्हारी स्ट्रांग नहीं है, तुम्हारा वो वैल्यू नहीं है, तुम्हें हर दोस्त तुम्हारे मजा ले लेते हैं, समझ रहे हो, और तुम्हारी ना इकोनॉमी है, तो कुछ नहीं बचेगा, कोई नहीं आएगा आपके साथ। लेकिन अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है, पैसा बहुत है, हर कोई आपके साथ आना चाहेगा कि मुझे बना लो। लेकिन अगर इकोनॉमी नहीं है तो आप पीछे भाग रहे हो।
मतलब जस्ट मैं आपको यहां समझाने की बात कोशिश कर रहा हूं कि polity is weak, economy is weak, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब यहां पर होगा फॉरेन अटैक्स। आपके कंट्री में पॉलिटी खराब है, आपकी कंट्री में इकोनॉमी बेकार है, this is the message to the third party sitting outside the country कि कंट्री के अंदर सिचुएशन बड़ी खराब है, ये राइट टाइम है, ये राइट अपॉर्चुनिटी है कि हमला कर दो। और यही यहां पर हुआ, यही यहां पर हुआ। This was the message to Nadir Shah. Nadir Shah basically he was the Iranian ruler, ये एक ईरानियन रूलर था और नादिर शाह के लिए ये एक मैसेज था, मैसेज टू नादिर शाह, या फिर हम कहें कि ये एक अपॉर्चुनिटी थी नादिर शाह के लिए, और उसने इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाया। 1739 उसने प्लंडर किया, प्लंडर्ड दिल्ली, प्लंडर्ड, प्लंडर्ड दिल्ली, और उसने दिल्ली को आके लूट लिया। Polity was weak, economy was in crisis. Nadir Shah एक ईरानियन रूलर था, बाहर का रूलर था, उसने देखा कंट्री के अंदर अब मुगल का जो अभी तक अंपायर था वो वीक हो गया है, मुगल्स आर वीक, उन्होंने इसका फायदा उठाया। Iranian ruler Nadir Shah he entered the country in 1739, he plundered Delhi, और यहीं पर he fights a very very important battle. आगे देखोगे, यहां लिख देता हूं, he fights the battle, battle of Karnal, battle of Karnal. Karnal की लड़ाई लड़ता है वो 1739 में, ये आपके NCERT में नहीं दिया, लेकिन ये लड़ाई होती है नादिर शाह, ये लड़ाई होती है नादिर शाह, और उस वक्त जो मुगल का एम्पायर एम्परर था, वीक था लेकिन था, क्या नाम था उसका? मोहम्मद शाह रंगीला। वाह भाई साहब, रंगीला थे, बहुत रंग मिजाज के रंगीला नाम रख दिया उन्होंने अपना, मोहम्मद शाह रंगीला। इन दोनों के बीच में बैटल ऑफ करनाल हुआ 1739 में, यहां पर नादिर शाह जीत जाता है और इसके बाद यहां पर रुका नहीं मामला। अब ये और बाहर दुनिया में मैसेज भेज गया कि जब नादिर शाह जाके लूट के आ सकता है तो फिर हम भी। And then follows a series of attacks, और सीरीज ऑफ अटैक्स में यहां फॉलो हुआ 5 टाइम्स, इसके बाद 5 टाइम्स रेड किया किसने? अहमद शाह अब्दाली ने। अहमद शाह अब्दाली ने 5 बार रेड किया। तो ये बुरा हाल यहां पर हुआ। देख रहे हो आप, अरे भाई घर है, घर में तुम्हारे सोना रखा हुआ है, चांदी रखा हुआ है, तुम्हारा घर वेल्थ से भरा हुआ है। भाई India was a golden sparrow, Bharat को सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो भारत में पूरा सोना चांदी भरा था। क्यों भरा था? क्योंकि इंडिया में पहले स्पाइसेस, मतलब इंडिया में क्या, India was a land of spices, मसाले मिलते थे, अंग्रेज आके हमसे मसाले ले लेते थे और बदले में हमको गोल्ड और सिल्वर दे देते थे, जो ट्रेड इंडिया का हो रहा था। That is why India turn into a sink of gold and silver. Bharat जो है वो सोने की चिड़िया बन गया। अच्छा सोना भरा पड़ा है, पता है तुम्हारे घर में सोना है, लेकिन तुम ताला नहीं लगाओगे उसको। तो भाई ताला नहीं लगाओ घर में तो घर में चोरी तो होगी होगी, वो यहां पर हो रही थी। Nadir Shah and then followed by Ahmad Shah Abdali, पांच बार जाके लूटा उसको। बात समझ में आ गई? यहां तक क्लियर हो गया? स्क्रीनशॉट लेते जाइए, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब आते हैं, कहानी आएगी आपकी राजपूत की। जरा सुनिएगा राजपूत की कहानियों को। राजपूत, अब देखो यार, राजपूत जो हैं ये एक्चुअली मुगल्स के अंदर बहुत सारे ऐसे राजपूत थे जो मुगल्स के अंदर थे और मतलब मुगल्स की सुजरानिटी को वो एक्सेप्ट कर चुके थे। बहुत सारे राजपूत थे जो मुगल्स की जो सुजरानिटी थी, मतलब उनकी संप्रभुता एक तरह से, स्पेलिंग चेक कर लीजिएगा, उनकी सुजरानिटी को क्या कर चुके थे, एक्सेप्ट कर चुके थे, ठीक है। और जिन्होंने एक्सेप्ट कर ली थी वो मुगल जो राजपूत जो हैं मुगलों में बड़े अच्छे पोजीशन पे थे, held positions, held good positions. लेकिन कुछ राजपूत ऐसे भी थे जिन्होंने मुगलों की सुजरानिटी को एक्सेप्ट नहीं किया था। मुगल कह रहे थे हम ऊपर, राजपूत तुम नीचे हो, मतलब तुम हमारी उसमें हमारी उसको अधीनता को मान लो। तो बहुत सारे राजपूत रूलर्स ने मान लिया। लेकिन एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बताता हूं, ये बैकग्राउंड बता रहा हूं, एग्जाम्पल के रूप में मेवाड़ की बात करें तो मेवाड़ का जो राजा थे Rana Pratap, he sits on the throne in 1572। Mewar की थ्रोन पे वो राणा प्रताप जो हैं वो 1572 पे बैठते हैं। Rana Pratap sits on the throne of Mewar कब? 1572 में। और बहुत ज़्यादा इनको कई बार ऐसा हुआ, राणा प्रताप को डेलीगेशन भेजा गया कि आप हमारे अंदर मिल जाइए, राजपूत की सुजरानिटी को मान लीजिए, हमारी अधीनता को मान लीजिए, लेकिन राज राणा प्रताप ने हमेशा एक ही स्टैंड लिया कि नहीं मानूंगा, और उनकी इस सुजरानिटी को रिजेक्ट किया। नोट करिए, रिजेक्टेड सुजरानिटी ऑफ मुगल्स। इस बैकग्राउंड के साथ हम चीजें यहां पर शुरू करते हैं कि मुगल्स का सिनेरियो यहां पर क्या था। तो बहुत सारे यहां पर मुगल के आ, मुगल के आर्मी में, मतलब मुगल के टाइम पे यहां पर राजपूत थे, ठीक है, जो मुगल्स के अंदर सर्व कर रहे थे। जैसे यहां पर बात आएगी अंबर और जोधपुर की, ठीक है, ये दो चीजें यहां पर हमको डिस्कस करनी है। आइए जरा, तो बहुत सारे राजपूत, बहुत सारे राजपूत रूलर्स थे, और ये राजपूत रूलर्स जब बात करेंगे तो राजपूत रूलर्स हैं, प्रोविंसेस हैं, उनके प्रिंसिपैलिटीज, मतलब प्रोविंसेस राजस्थान, गुजरात और उनके प्रिंसिपैलिटीज। तो एक हो गया यहां पर क्या, अंबर, अंबर, और एक जो हो गई प्रिंसिपैलिटी वो हो गई आपकी क्या, मालवा। नोट कर लीजिए, अंबर और इनफैक्ट जोधपुर, ऐसे लिखिए, मालवा गलत लिख दिया, जोधपुर। अब इसका राजा कौन, अजय, इसका राजा अजीत सिंह, ठीक है, नोट करिएगा अजीत सिंह। तो ही वॉज, राजा कौन है, अजीत सिंह। जरा देखिए यहां पर राजपूत की कहानी समझनी है। देखो अब इतना समझ लिया हमने कि मुगल में क्राइसिस में आ रहे हैं, समझना जरा, अगर आप थोड़ा डिस्टर्ब हो गए हो जरा समझ लो, मैं इजी कर देता हूं। मुगल डिक्लाइन कर रहे हैं, हाँ सर डिक्लाइन कर रहे हैं। अब बात यह है कि जब मुगल डिक्लाइन कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है जो अभी तक राजपूत मुगलों के अंदर काम कर रहे थे, मुगल की सुजरानिटी को माने हुए थे, अब वो पावरफुल होने चाहिए। सेम गोज अभी आगे पढ़ेंगे हम सिखों के साथ। मुगल थे तब सिखों ने क्या किया, मराठा थे तब सिखों ने, मुगलों ने क्या किया, या मुगल थे तो मराठाओं ने क्या किया, ये हम पढ़ने जा रहे हैं। अब पैरेलल इनका डेवलपमेंट्स को यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे। तो पहला राजपूत की बात कर रहा हूं, तो एक क्रक्स में जो मैंने आपको समझा दिया वो ये कि भाई राजपूत की बात करेंगे तो बहुत सारे ऐसे राजपूत थे जिन्होंने मुगल की सुजरानिटी को मान लिया था, एक्सेप्ट करते थे, और राजपूत को बड़ी हाई पोजीशन दी गई थी। अकबर की राजपूत पॉलिसी थी, बहुत हाई पोजीशन दी गई राजपूत को, ठीक है, राजपूत के बीफ्रेंड कर लिया अकबर, इसीलिए तो यहां पर ग्रेट बोला गया था, क्योंकि आप देखो शासक को देखो, वो बाहर का है अकबर, उसको पता है कि मैं यहां का नहीं हूं, Mughal, they are from outside. वो इंडिया आके उन्होंने पहले ऐसे कुछ क्लाइंट्स के साथ दोस्ती कर ली, Rajput befriended them, matrimonial alliances. अरे भैया वो आप ही के साथ मिल गए तो हमला कौन करेगा आप पे, ये शासक की बात थी, बात समझ में आ रहा है। तो यहां पर यही हुआ कि मुगल्स की सुजरानिटी को यहां राजपूत ने, मैं सिर्फ history पढ़ा रहा हूं, please don't go into any complications, मैं पहले आपसे बोल रहा हूं, प्लीज किसी प्रकार की यहां पर आप कम्युनल बातें ना करें। मैं सिर्फ यहां पर आपको राजपूत ये बताना चाह रहा हूं, एक शासक के रूप में देखना, अधिकारियों की तैयारी कर रहा हूं आईएएस की, तो एनालाइज करो, कोई भी राजा होता एनालाइज करो, आप राजा हैं तो टैक्टिक्स क्या होगी आपको अपने राज्य को बढ़ाने की। ये मत देखो यहां पर कौन है, अकबर है कौन है, आप देखो अगर आप राजा होते तो ये टैक्टिक्स कितनी बढ़िया थी कि वो आके उसने राजपूत के साथ दोस्ती कर ली, befriended the Rajputs and gave them good position in the army, in their kingdom. ठीक है, लेकिन ऐसे कुछ थे भी, जैसे मेवाड़ की बात करें, जो राजपूत की सुजरानिटी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे और वो अलग थे। तो यहां राजपूत रूलर, जैसे हम अंबर की बात करें, जोधपुर के राजा की नाम था अजय अजीत सिंह, अंबर की बात करेंगे तो सवाई राजा मान सिंह, यहाँ के राजा थे। तो इनफैक्ट सॉरी राजा जय सिंह, ठीक है। तो ये राजपूत रूलर्स पहले इनके मुगल्स में काम कर रहे थे, लेकिन बाद में देखोगे जब ये मुगल्स डिक्लाइन होने लगे तो यही लोग अब थोड़ा फ्री अपने आप को करने लगे, इंडिपेंडेंट करने लगे। जैसे फॉर एग्जांपल जब हम बात करेंगे जोधपुर की, तो जो अजीत सिंह थे वो मुगलों की पॉलिटिक्स में थोड़ा बहुत इन्वॉल्व थे, थोड़ा बहुत इन्वॉल्व थे मुगलों की पॉलिटिक्स में, ठीक है। लेकिन जब मुगल्स का डिक्लाइन होना शुरू हो गया तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने अगल बगल के किंगडम्स को कैप्चर करना शुरू, टेरिटरीज को पकड़ना शुरू कर दिया। जैसे कि जोधपुर ने नागौर को यहां पर क्या कर लिया, जोधपुर ने नागौर किंगडम को क्या किया, सीज कर लिया। समझ रहे हो बात को, यहां पर क्या हो रहा है, सिंपल कहानी है। राजपूत के रूलर्स जोधपुर, अंबर साथ में थे मुगलों के, लेकिन जब मुगल डिक्लाइन कर रहे हैं तो इन्होंने अपनी टेरिटरी को एक्सपैंड करना शुरू कर दिया। अभी तक ये खाली जोधपुर के अराउंड थे अजीत सिंह, अभी उसने क्या, अजीत सिंह ने क्या किया, अपनी टेरिटरी को फैलाना स्टार्ट किया। तो अगल बगल की टेरिटरीज को पहले क्या कब्जा करेंगे, सीज किया। तो जैसे कि यहाँ पर नागौर को किया, और अगर मैं अंबर की बात करूं तो यहां पर किया गया किसको, बूंदी को, बूंदी को यहां पर सीज कर लिया गया। अरे ये बूंदी रायता बूंदी वाली बूंदी नहीं है, बात समझ में आ गई? कहानी सिंपल है, कुछ भी नहीं है इसमें और कुछ वहां पर नहीं बताया गया है, ठीक है। और राजा जयसिंह ने जब इसको सीज कर लिया, आप देखोगे तो इनको यहाँ पर सूबेदारी भी दे दी गई आगरा की, और कैपिटल उन्होंने यहाँ नया कैपिटल बनाया, एनसी NCERT कह रहा है नया कैपिटल जयपुर में बनाया गया और आगरा की सूबेदारी दे दी गई। तो यहाँ दो स्टेप्स, जब इन्होंने एक्सपैंड किया तब बता रहा है यहाँ पर देखो, जब एक्सपेंशन हुआ तो क्या हुआ, जब एक्सपेंशन हुआ बूंदी को सीज कर लिया तो यहां पर दो चीजें देखने को मिलती हैं। एक तो ये कि नया कैपिटल बना, कहां कैपिटल बनाया गया, जयपुर, ठीक है। और दूसरी बात करेंगे तो यहां प्लस क्या हुआ, कैपिटल जयपुर, और दूसरा पॉइंट देखिएगा कि सूबेदारी ऑफ आगरा, सूबेदारी ऑफ आगरा ये दे दिया गया था। क्लियर है? अब नोट कर लिया जाए, स्क्रीनशॉट ले लिया जाए, ठीक है। आगे आइए, अब NCERT में आगे बढ़ते हैं। ये कहानी तो इतनी हो गई, अब आते हैं हम लोग आगे और सिखों की बात करते हैं। लेकिन हाँ, आगे जाके जब मैं मराठा पढ़ाऊंगा तो इसी के आगे कंटिन्यू करूंगा राजपूत के आगे, क्योंकि मराठाओं का कैंपेन यहाँ पर राजपूत के खिलाफ भी चला था, ठीक है। और यहाँ पर देखिए किस प्रकार से जो राजपूत रूलर्स थे अभी तक मुगलों के अंदर थे, ठीक है, और जब मुगल यहाँ पर डिक्लाइन होने लगे तो वही राजपूत रूलर्स एक्सपेंशन करने लगे। समझ में आ रहा है एक्सपेंशन, समझ में आ रहा है किस प्रकार से हो रहा है?
ये एक्सपेंशन समझ में आ रहा है ना, ये एक्सपेंशन हुआ तो इन्होंने जब अपना टेरिटरी को एक्सपेंड किया तो नागौर को ले लिया, इन्होंने जब एक्सपेंड किया बूंदी को ले लिया। तो जो एक्सपेंशन यहां पर हो रहा है तो भाई सीधी बात यह है कि राजपूत रूलर्स अब एक्सपेंड कर रहे हैं, इसी के इन्हीं के एक्सपेंशन को मराठाओं ने रोका था, इन्हीं के एक्सपेंशन को आगे चल के मराठाओं ने रोक दिया था। ये मैं आपको चीज आगे चल के बताऊंगा, क्लियर है। चलिए अब यहां पर हेडिंग डाल दीजिए सिख, क्या लिख लीजिए यहां पर पहले ऊपर Marathas checked, checked the campaign of, of Rajput rulers. Rajput rulers के कैंपेन को यहां पर मराठाओं ने चेक किया, यानी स्टॉप किया, रोका। क्लियर है? ठीक है, इसको यहां पर लिखिए और इसी के बाद हम लोग यहां पर अभी आएंगे बाद में, we return back to this. ठीक है, यहां पर आप चाहे मेंशन कर लीजिए the rest story will come in Maratha, या फिर कनेक्टेड स्टोरी इन मराठा, ऐसे लिख लीजिए। कनेक्टेड स्टोरी कहां पर है? इन मराठास। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए। अब हम बात करेंगे यहां पर सिख की। यस प्लीज। अब देखो सिखों की बात करें तो क्या था, कहानी सुन लो सिंपल सी। अब यार मैंने आपको खालसा के बारे में बताया था, याद करो जो, जो चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया था भक्ति एंड सूफी वाला, तो वहां पर मैंने आपको गुरु गोविंद या गुरु नानक के बारे में, है ना, और गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में बताया था, और फिर मैंने वहां पर आपको खालसा के बारे में बताया था, लंगर बताया था, ये सब चीज़ें बताई थी। तो कैसे ये खालसा बना था थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ। देखो गुरु नानक, गुरु गोविंद सिंह की जो फैन फॉलोइंग, जो फॉलोअर्स थे वो बहुत बढ़ रहे थे, और जो डेवलपमेंट यहाँ पर हुआ था सिखों के, सिखों के लेकर, जस्ट अ मिनट, हाँ देखिए जरा, तो जो डेवलपमेंट हुआ था गुरु नानक के टाइम में और जो उनके फॉलोअर्स के इंक्रीमेंट हुए थे, जिसकी वजह से बहुत डर लग गया था उस वक्त के एम्परर जहांगीर को, उनको लग, उसको लग रहा था कि ये बहुत बड़ा पॉलिटिकल थ्रेट है हमारे, थ्रेट है हमारे लिए। समझना जरा, अब पैरेलल क्या है, अब हमें कौन से देखना है पैरेलल, मुगल और सिख को देखना है। मुगल चल रहे हैं, सिखों का कैसे स्टेट यहां पर फॉर्म होता है ये जरा समझना है हमको। तो मुगल्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या हुआ याद करो, मैंने आपको बताया था कि भाई जहांगीर जो था, जहांगीर को लगा कि यार ये जो सिख है ना, ये हमारे लिए बहुत बड़ा पॉलिटिकल थ्रेट होने वाले हैं, और इसीलिए उसने जो सिखों के गुरु थे, नाम क्या था सिखों के गुरु, गुरु अर्जन, उसको गुरु अर्जन, गुरु अर्जन को 1606 में एग्जीक्यूट कर दिया। और जब एग्जीक्यूट कर दिया तो सिख की कम्युनिटी बड़ी पॉलिटिसाइज हो गई, और यहां से डेवलपमेंट शुरू होता है किसका, खालसा का, जिसको सिख कम्युनिटी खालसा पंथ बोलती थी। बात समझ में आ रहा है कि गुरु नानक, आप देखोगे उनके टाइम पे काफी डेवलपमेंट हुआ और उनकी जो फॉलोअर्स इंक्रीज होते चले गए, तो ये एक बड़ा थ्रेट दिखा जहांगीर को, और उसको लगा कि यार ये तो बड़ा पॉलिटिकल थ्रेट है, इसलिए उसने गुरु अर्जन, आप देखो आगे जाके देखोगे गुरु अर्जन को 1606 में आ, वो कर दिया, यू विल सी, एग्जीक्यूट कर दिया। और जब 1606 में गुरु अर्जुन को यहाँ एग्जीक्यूट किया तो जो सिख कम्युनिटी थी वो अब काफ़ी पॉलिटिसाइज हो गई, काफ़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए और खालसा नाम का इंस्टीट्यूशन डेवलप होता है जिसको खालसा पंथ कहा जाता है। ठीक है, अब कहानी यही है कि जब यहाँ गुरु गोविंद सिंह जी हैं वो बैटल लड़ते हैं मराठाओं के खिलाफ भी और मुगलों के खिलाफ भी। देखिए जरा, अब यहाँ पर ये मैं बता चुका हूं खालसा। अब खालसा के बारे में मैं फिर से नहीं लिख रहा हूं क्योंकि खालसा के मैंने आपको बता दिया कैसे फॉर्म होया। जहांगीर, जहांगीर को थ्रेट लगा, ये जहांगीर को लगा सिख का थ्रेट, गुरु अर्जुन को एग्जीक्यूट किया, इसी वजह से आउटकम में क्या देखने को मिला, खालसा, खालसा पंथ बनता है। तो जो यहाँ पर खालसा की बात हम कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं कहानी शुरू कर रहा हूँ, वो यहाँ लिखिए, यहाँ पर लिख लीजिए आप खालसा, ताकि आपको याद रहे खालसा समथिंग एग्जिस्ट कर रहा है। चलिए अब यहाँ देखिए गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह जो है वो इज फाइटिंग दी बैटल, मतलब लड़ाई दोनों से चल रही है, किससे, मुगलों से भी चल रही है और मराठाओं से भी चल रही है। ठीक है, इनकी डेथ के बाद जब गुरु गोविंद सिंह की डेथ हो जाती है, जब इनकी डेथ हो जाती है, डेथ ऑफ गुरु गोविंद सिंह, तब आप देखोगे कि जो सिख का किंगडम था वो उठ खड़ा होता है under the leadership of Banda Bahadur. ठीक है, तो मतलब अब इनकी जब डेथ हो जाती है तो इनकी डेथ के बाद आपको देखने को मिला कि जो खालसा है, खालसा, खालसा अरोज किसकी, under the leadership of Banda Bahadur, under leadership, under leadership of Banda Bahadur. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, चलो अभी तो यहां लिख देता हूं, बंदा बहादुर। इनकी लीडरशिप में जो है, इनकी लीडरशिप में रिवोल्ट होता है मुगलों के खिलाफ। ठीक है, Banda Bahadur, the name is very important. ठीक है, फिर NCERT जो है वो आपको बताता है कि भाई फिर इन्होंने क्या किया, बंदा बहादुर की लीडरशिप में अपनी सोवरा, अपनी सोवरानिटी को डिक्लेयर किया बंदा बहादुर की उसमें, और साथ में अपने खुद के स्ट्राइकिंग, मतलब गुरु नानक के नाम से स्ट्राइकिंग कॉइन्स निकाले। ठीक है, इस तरह से सुजरानिटी को बताया। तो मतलब बेसिकली जब खालसा रोज हुआ after death of Guru Gobind Singh against the Mughals, तो ये हुआ बंदा बहादुर की लीडरशिप में। और बंदा बहादुर की लीडरशिप में इन्होंने क्या किया, अपनी सोवरानिटी को डिक्लेयर किया कि हम भैया सॉवरेन हैं। ठीक है ना, सोवरानिटी को डिक्लेयर किया। और इसमें क्या किया उन्होंने, कैसे कॉइन्स गुरु नानक के निकाले, ठीक है, कॉइन्स निकाले, स्ट्राइकिंग कॉइन्स किसके, गुरु नानक के।
बात समझ में आ रही है? इन्होंने खुद अपना एक एस्टैब्लिश किया एडमिनिस्ट्रेशन, अपना एडमिनिस्ट्रेशन एस्टैब्लिश किया, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और इनका जो एम्पायर था वो सतलज से लेकर जमुना तक एक्सटेंड होता रहा, ठीक है। खालसा रोज हुआ, ये सब काम हुआ, तो इनका एस्टैब्लिश कंट्रोल कहां से कहां तक कंट्रोल आ गया, ये आ गया आपका सतलज से लेकर जमुना तक। लेकिन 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 क्या हुआ, लेकिन हुआ ये कि बंदा बहादुर को, बंदा बहादुर को कैप्चर कर लिया गया और बाद में उसको एग्जीक्यूट कर दिया गया 1716 में, ठीक है। This was the entire story, ये आपको याद रखनी। कैप्चर्ड इन कब पूछ सक, मतलब पूछ कर सकते हैं आपको, चुल हो सकती है 1715 और एग्जीक्यूट इन 1716, ठीक है। डेथ ऑफ गुरु गोविंद भी यहां पर लिख सकते हैं 1708, 1708, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग इसमें आगे बढ़ते हैं, ठीक है। क्लियर है दोस्त? चलिए अब एटीन सेंचुरी सिखों की कहानी क्या होती है जरा वो और देखिए जरा, मैं आगे आपको लेके आ रहा हूं, ठीक है, जरा देखिएगा एटीन सेंचुरी सिखों की कहानी। अब एटीन सेंचुरी की बात कर रहे हैं हम लोग अगर दोस्त, तो एटीन सेंचुरी में दो चीजें यहां पर होती हैं। सिखों के फॉर्मेशन कैसे होते हैं ये देखने को मिलेगा। एक तरफ जहां सिख अपने आप को फॉर्म करते हैं बैंड्स में, जिसको बोलते हैं जत्था, एक तरफ वो अपने आप को जत्था में फॉर्म कर लेते हैं बैंड्स, और फिर उसके बाद यही जत्था आगे जाके और बनाते हैं तो मिसल बनाते हैं, ठीक है। जत्था और मिसल की जो कंबाइंड है, ऐसा लिख लो आप थोड़ा सा ताकि सब यहां पर आ जाए। देखो सिख जो है वो क्या करते हैं, वो अपने आप को जत्था में फॉर्म करते हैं, ठीक है, जत्था मतलब बैंड्स हो गया, और एक तरफ वो अपने आप को फॉर्म करते हैं मिसल्स में, ठीक है। इन दोनों की कंबाइंड फोर्सेस को हम लोग क्या बोल रहे हैं, यहां बोल रहे हैं इन दोनों की NCERT आपका वर्ड यूज कर रहा है, बाद में कंबाइंड हो जाते हैं, कंबाइंड फोर्सेस को बोलते हैं ग्रैंड आर्मी या दल खालसा, ठीक है ना, दल खालसा। नोट करिए इसको, या क्या बोल रहे हैं, ग्रैंड आर्मी, ग्रैंड आर्मी, या फिर क्या बोल रहे हैं, दल खालसा, मतलब हिंदी में ये वर्ड हो गया, ठीक है। अब ये जो ग्रैंड आर्मी है ये, ये लोग मिलते थे कहां पर, अमृतसर में, अमृतसर में मिलते थे। और कब मिलते थे, ये मिलते थे दो वक्त, या तो एक मिलते थे ये आपको दिवाली के टाइम पे और दूसरा मिलते थे बैसाखी के टाइम पे। और रीजन क्या होता था मिलने का, रीजन ये होता था कि दोनों मिल इस वक्त मिलते थे तो कलेक्टिव डिसीजंस लिए जाते थे, ठीक है ना। अब देखो किस प्रकार से सिख की स्टेट काम कर रही थी, कलेक्टिव डिसीजंस लिए जाते थे यहां पर, ठीक है, कलेक्टिव डिसीजंस यहां पर लिए जाते थे। NCERT एक वर्ड यूज करता है जिसको बोलते हैं रेजोल्यूशन ऑफ द गुरुज। क्या बोला जा रहा है इसको, रेजोल्यूशन ऑफ गुरुज।
Resolution of gurus. एक कहानी तो ये हो गई, ठीक है। दूसरा, एक तरफ सिखों ने अपने आप को जत्था और मिसल में किया, एक तरफ वही सिख जो थे वो किसमें थे, खालसा। ये जो चल रहा है ये खालसा, ठीक है। अब NCERT कह रहा है कि यहां पर गुरु गोविंद सिंह जो हैं उन्होंने बहुत इंस्पायर किया था खालसा को और कहा था कि भाई आपकी डेस्टिनी है कि आप राज करोगे, आप रूल करोगे। तो खालसा जो है बेसिकली ये इंस्पायर्ड बाय गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह ने इंस्पायर किया हुआ था, ठीक है। NCERT जो कह रही है गुरु गोविंद सिंह ने इंस्पायर किया था और ये कहा था सिख, इनको पता, इनको बताया गया था कि भाई आपकी जो डेस्टिनी है वो क्या है, राज करेगा खालसा, राज करेगा खालसा। बात समझ में आ रही है? नोट किया जाए, नोट किया जाए तो <clears throat> इनकी बहुत ही स्ट्रांग निट इनकी ऑर्गेनाइजेशन थी। ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग थी, इतनी स्ट्रांग थी कि मुगलों ने जो भी अटैक किया उससे भी काफ़ी ज़्यादा ये बचे। उसके अलावा अहमद शाह अब्दाली ने अटैक किया, उसको भी रेजिस्ट किया। तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग जो है इनकी यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन बन गई थी। क्लियर है? और इन्होंने भी सेम इंस्क्रिप्शन सेम इशू किया जो सेम कॉइन्स यहाँ पर इशू किए जो ये लोग इशू कर रहे थे, ठीक है ना। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ना ये कॉइन्स गुरु नानक के उसमें सेम चीज यहाँ पर भी करी गई। क्लियर है? तो एटीन सेंचुरी कहानी यहाँ पर यही है, इसको ध्यान रखिएगा। अब आते हैं हम लोग मराठा के ऊपर। Now please come to Marathas. या पहले यहाँ पर एक पॉइंट बचा हुआ है, ये और नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए जरा, अब दो सिख, यहाँ क्या लिखा हुआ है, the Sikh territories in the late eighteen century extended from कहां से कहां तक थी, इंडस से लेकर जमुना तक ये टेरिटरीज थी, ठीक है। तो सिखों की टेरिटरी की बात करें, वो कैसे बना रहा हूं मैं फ्लो चार्ट, सिखों की टेरिटरी की बात हम कर रहे हैं, सिखों की टेरिटरी की बात कर रहे हैं। देखो कैसे फ्लो चार्ट बनाना है, ये भी सीख लो। टेरिटरी, टेरिटरी एक्सटेंड कर रही है फ्रॉम इंडस टू जमुना, ठीक है। लेकिन ये लोग बहुत, but they were divided under different rulers, लेकिन ये लोग अलग अलग रूलर्स में डिवाइडेड भी थे। One of them Maharaja Ranjit Singh. अब यहां पर नाम आता है महाराजा रंजीत सिंह का। महाराजा रंजीत सिंह, उन्होंने रीयूनाइट कर दिया था these groups and establish his capital at Lahore. Capital कहां पर उन्होंने फॉर्म किया, अपनी कैपिटल फॉर्म किया लाहौर में इन 1799 आफ्टर रीयूनाइटिंग देम।
ठीक है, ये आपको यहां पर इतना पता होना चाहिए। अब आगे कहानी आती है मराठाओं की, क्लियर है? चलिए जरा, अब जरा कहानी जो है मराठाओं की सुनिएगा। वैसे ये कहानी सबसे अच्छा समझाने का तरीका है, मैं अगर आपको मूवी बताऊंगा, कौन सी मूवी आपकी जो थी बाजीराव मस्तानी वाली, ठीक है, वहीं से कहानी सबसे बेस्ट आपको इजीली समझ में आ जाएगी। इसके बाद जब आप इसको पढ़ोगे ना तो आपको बहुत आसानी से चीज़ें समझ में आएंगी। वैसे मराठा जो है, जो एक स्टेबल किंगडम के रूप में निकल के आता है, वो आता है किसके टाइम में? वो आता है शिवाजी के टाइम में। और शिवाजी जो है वो वॉरियर्स की हेल्प लेते हैं और हेल्प लेके मराठा का एक बहुत बड़ा साम्राज्य बनाते हैं। अब ये जो वॉरियर्स हैं वो कहाँ से आते हैं? वो पीजेंट्स थे, है ना, वो आपके और प्रकार के जो आपके क्या कहते हैं पैस्टोलिस्ट थे, वो सब थे जिनको कुनबीज कहा गया। ठीक है, अब जरा ये चीज यहां पर नोट करिएगा, देखिए कैसे। अब आप ये सब चीज लिखा हुआ ना, मैं उसको फ्लो चार्ट में उतार रहा हूं। देखो मराठा की बात करें, मराठा की बात करें तो मराठा जो है वो एक स्टेबल किंगडम बनता है, स्टेबल किंगडम बनता है किसके राज में? स्टेबल किंगडम बनता है under the time of Shivaji. और शिवाजी क्या करते हैं? हेल्प लेते हैं। किसकी हेल्प लेते हैं यहां पर? वॉरियर्स की। और जो वॉरियर्स हैं वो कौन-कौन होते हैं? वॉरियर्स थे यहां पर पीजेंट्स, और वॉरियर्स थे यहां पर कौन? पैस्ट्रोलिस्ट। इन्हीं पैस्ट्रोलिस्ट को किताब में क्या लिखा गया है? कुनबीज। क्या लिखा गया है? कुनबीज। देखो कैसे बन रहा है फ्लो चार्ट, यही चीज लिखा हुआ है। देखो दोस्त, मराठा किंगडम जो है was another powerful regional kingdom arise out of sustained oppositions of the Mughal rule. Mughal rule के खिलाफ ये खड़े रहते हैं। Shivaji carved out a stable kingdom बनाया with the support of warriors. Warriors कौन कौन थे? देशमुख थे। ठीक है, कौन थे? देशमुख। अब यहां पर कौन कौन थे वॉरियर्स? पीजेंट्स थे, हाईली मोबाइल लोग थे, ग्रुप्स थे, पैस्टोरलिस्ट जिनको कुनबीज कहा गया। ये एक तरह की क्या हो गए? ये एक तरह की बैकबोन की तरह सर्व करा। ये बैकबोन थी army, backbone of army of Shivaji. ठीक है, ये बैकबोन होगा यहां पर। Shivaji use these forces to challenge the Mughals in the peninsula. After Shivaji death, अब शिवाजी की डेथ जब हो जाती है, जरा समझो, अब देखो जरा क्या होता है। शिवाजी की डेथ हो गई, शिवाजी की डेथ के बाद कौन आएगा सिनारियो में? शिवाजी की डेथ हुई तो उसके बाद यहां पर जो रूल करने शिवाजी की जगह आते हैं वो थे यहां पर कौन? पेशवा। और पेशवा किस फैमिली को बिलोंग कर रहे थे? पेशवा कर रहे थे चितपावन ब्राह्मण। तो जो चितपावन ब्राह्मण थे, ब्राह्मण, ये लोग सर्व करते हैं as the successors, as the successors of who? Successors of Shivaji. उनकी तरह ये क्या, और, और क्या कहते हैं उनको? उनको कहते हैं यहां पर पेशवा। अब ये जिम्मेदारी आपकी है कि आप इसको रीड करेंगे, मैं आपको कहानी यहां पर बताता हूं। अब जरा आप जो कैरेक्टर देख रहे हो ना बाजीराव मस्तानी में, आप जो कैरेक्टर देख रहे हो वो जरा समझो यहां पर कैसे होता है। अगर आपने इसको समझ लिया तो आपको ये मराठा वाला काम समझ में आ जाएगा। भाई आपने एक राजा मूवी जब शुरू होती है तो राजा जो है वो मतलब किससे शुरू होती है? रणवीर सिंह से। रणवीर सिंह वहां पिक्चर में दिखाया जाता है और जो उसका फादर है वो मर चुका है, यानी कि बालाजी विश्वनाथ। फादर कौन था? बालाजी विश्वनाथ। और रणवीर सिंह का अब टेस्ट हो रहा है मूवी के अंदर कि भैया तुम शस्त्र का, शस्त्र इसकी मदद से शास्त्र का तुम हमें बताओ कि तुमको पता है कि नहीं पता। ये बोलता है। तो Ranveer Singh is playing the role of Bajirao one, he is playing the role of Bajirao one, और इसी को he is betterly known as Bajirao Ballal, Ballal जिसको बोला गया है मूवी में। याद आ रहा है? बाजीराव बल्लाल, ऐसे आप लिख लीजिए ताकि आपको अच्छे से याद रहेगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? क्लियर? तो मूवी स्टार्टिंग और मूवी का स्टार्टिंग सीन ही यही होता है। तो ये है आपका ये पेशवा, ठीक है, he was the Peshwa. Ranveer Singh is acting as the role of Bajirao one, और बाजीराव वन को ही बाजीराव बल्लाल के नाम से बोला गया है, है ना, वहां पर। और actually he was known with that. अब इनकी शादी होती है यहां पर किससे? काशीबाई से। काशीबाई, काशीबाई से शादी हुई। He was Priyanka, she was Priyanka Chopra, Priyanka Chopra, ठीक है। लेकिन अब प्रियंका चोपड़ा से इनको चार लड़के पैदा हुए, फोर सन्स। पूरा कहानी बता दूंगा, ये पूरी कहानी आपके अभी इस NCERT में आई हुई है, कहीं कहीं नाम आए हैं लेकिन आपको पूरी कहानी क्लियर। चार सन थे, अब इसमें दो लड़के तो जल्दी मर जाते हैं, लेकिन दो आपको बाद तक इनका रोल प्ले होता है। एक नाम आएगा, देखो इन नाम तरीका क्या था, इनके फादर कौन थे, बाजीराव के बाप कौन थे, लिखिएगा बालाजी विश्वनाथ, जिनकी डेथ हुई है, बालाजी विश्वनाथ, फादर बालाजी विश्वनाथ, लड़का बाजीराव वन, लड़के इनके लड़के का नाम क्या हो गया, बालाजी बाजीराव, बालाजी बाजीराव, ये नाम यहां पर आ गया, ऐसे याद रखिएगा, बालाजी बाजीराव। कई चार लड़के थे, चार, दो जो सेकंड और फोर्थ लड़का था वो जल्दी मर जाता है यंग एज पे, लेकिन बालाजी बाजीराव जो फर्स्ट सन था और जो थर्ड सन था रघुनाथ राव, जिनके बारे में हम और बाद में पढ़ेंगे और क्लासेस में, लेकिन लिख लीजिए ये दोनों यहां पर इंपॉर्टेंट। अब रणवीर सिंह को प्यार हो जाता है किससे, दीपिका पादुकोण से। अब यहां पर सीन में आती हैं दीपिका पादुकोण, छत्रसाल की लड़की थी ये, और नाम था मस्तानी, नाम था मस्तानी बाई। मस्तानी बाई और इनसे यहां पर एक लड़का पैदा हुआ, ही वॉज शमशेर, शमशेर बहादुर। और आप देखोगे कि आखिरी में जब रणवीर सिंह मर जाता है तो बुक्स ये कहती हैं कि जो मस्तान, जो आप ये थी काशीबाई, she was very loyal, बहुत प्यार करती थी वो रण उससे, बाजीराव से बहुत प्यार करती थी काशीबाई। और इतना ज्यादा प्यार था, इतना प्यार था, इतनी लॉयल थी कि उसकी खुशी चाहती थी। और मूवी में ये दिखाया गया है कि उसको मस्तानी बाई से कोई दिक्कत नहीं थी। इनफैक्ट घर में जो वॉर चल रही थी मस्तानी बाई के खिलाफ, मूवी में दिखाया गया है जो, जो वॉर चल रही थी उसमें भी एक्चुअली आप देखोगे तो काशीबाई कोई अगेंस्ट नहीं थी, she was accepting Mastani Bai, लेकिन due to the mother in law Radha Bai, जो उनकी मदर इन लॉ दिखाई गई है रणवीर सिंह की इसमें, और जो उसका ब्रदर इन लॉ था काशीबाई का, क्या चीमाजी अप्पा, तो इन दोनों की वजह से एक्सेप्टिंग, एक्सेप्टेंस नहीं था मस्तानी बाई का, तो वो कर नहीं पा रही थी। लेकिन जब यहां पेशवा की डेथ होती है, व्हेन बाजीराव वन डाइज, तो उसका लड़का जो है एक नाम से बोलते हैं, वो नाम बताइएगा मुझे, जो मूवी नाम लिया जाता है वो बताइएगा, उस नाम से बोलते हैं उन, वो यहां पेशवा बनता है सेवनटीन फोर्टीज के आसपास, 1740, ठीक है। ये कहानी जो है आपके यहां पर भी उसको एक्सप्रेसली बताया गया हुआ है। देखिए जरा यहां पर आप देखोगे कुछ एक्स्ट्रा चीजें हैं जो मैं आपको बता दूंगा। देखिए, Under the Peshwas, the Marathas developed a very successful military organization. Their success lays by passing the fortified area of the Mughals. Mughals की fortified areas को मराठाओं ने तोड़ दिया, आगे बढ़ गए। बुंदेलखंड से, बुंदेल भाई गया था बुंदेलखंड की, बुंदेलखंड को हेल्प करने गया था और वहीं से मस्तानी बाई ले आया। वही सौगात में आई है, क्या है वो कहानी बोला जाता है। तो छत्रसाल, राजा छत्रसाल जो थे वहां के, उनकी वाइफ मुस्लिम थी, तो उससे यहां पर मस्तानी नाम पड़ा उसका, मस्तानी बाई ये हुई, ठीक है। तो अंडर दी ये हुआ देयर सक्सेस, समझ में आ गया, by raiding the cities and by engaging Mughal armies in the areas where their supply lines and reinforcements could not be easily disturbed. और मुगलों के साथ वहां वो इन्वॉल्व हुए जहां पर मुगल स्ट्रांग नहीं थे और मुगल को बड़े चैलेंजेस थे सप्लाई साइड से। मैं देखो मराठा होगा। फिर 1720 से लेकर 1761 तक, अब देखो यहां क्या हो रहा है, मराठा एम्पायर ने खूब एक्सपेंशन किया। पहला तो बाजीराव वन के टाइम में किया, रणवीर सिंह के टाइम पे, ठीक है। It gradually chipped away at the authority of the Mughal empire. Malwa and Gujarat were seized. अब मालवा और गुजरात याद करो जो अभी आपके मैंने पढ़ाया और मैंने कहा था कि भैया ये जो मैंने लिखा था कि मराठाओं ने उसको रोका था, ये देखिए लिखवाया था मैंने, आपको लिख लीजिए, ये Marathas check their campaign of Rajput rulers, और यहीं पर यहां पर आ गया ये चीज कि ये देखिए यहां पर मालवा एंड गुजरात इसको सीज कर लिया गया from the Mughals by 1720s। By 1730s, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Maratha king was recognised as the overlord of the entire Deccan peninsula, और इसलिए उसको राइट मिल गए थे दो प्रकार के टैक्स लगाने का, चौथ और सरदेशमुखी। इसको लगा लीजिए स्टार, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
NCERT में मेंशन्ड है कितने कितने परसेंट लगेगा, ये आपका होमवर्क है, जरा मुझे बताइएगा, होमवर्क है आपका ये कि कितने कितने परसेंट लगेगा, परसेंटेज बताना है क्या था ये। क्लियर है, आपके लिए होमवर्क है। यहां बात समझ में आ गई, काफी इंपॉर्टेंट है ये, काफी इंपॉर्टेंट है। अब इसमें कुछ है नहीं, अब बताओ मैं इस चीज को क्या फ्लो चार्ट है बताता, आप कहते ना सर फ्लो चार्ट में नहीं बताया, अब बताओ मैं इसमें क्या फ्लो चार्ट बता दूंगा, ठीक है। तो नाना साहेब जो है फिर वो बनते हैं पेशवा। अरे मैंने आपको आंसर ही बता दिया जो मैंने आपको कहा था ना कि भाई कौन बनता है, कौन लड़का कौन, तो नाना साहेब, ठीक है, जो बेसिकली जो नाम था बालाजी बाजीराव, जो बालाजी बाजीराव नाम था यहाँ पर, यही नाना साहेब है मूवी के अंदर। तो काशीबाई हमेशा नाना साहेब को बोल, ऐसे बोलती थी, नाना साहेब आप ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, और नाना साहेब जो है वो अपने बाप के खिलाफ हो रहा था यहाँ पर, क्या कर रहे हो भाई, समझ रहे हो। खैर चलिए, ये सब तो मूवी की बातें हैं। अब देखिए यहाँ पर आगे और क्या बोला गया है, मैं मतलब चीजें ऐसी है, इसमें फ्लो चार्ट क्या बनेगा, नॉर्मल रीडिंग वाली पार्ट है, रीड कर लीजिए। आफ्टर रेडिंग दिल्ली 1730, 1737 दिल्ली को रेड किया, frontiers of Maratha domination expanded rapidly. अब मराठा घुसे कहां, राजस्थान में। तो भैया मराठाओं ने जब अपना एक्सपेंशन शुरू किया तो मराठा ने 1737 दिल्ली पे रेड, ठीक है, फिर उसके बाद राजस्थान, फिर उसके बाद पंजाब, फिर उसके बाद बंगाल, अब एक्सपैंड करते जा रहे हैं वो, फिर उसके बाद उड़ीसा, एक्सपैंड करते जा रहे हैं, एक्सपेंशन खूब एक्सपैंड किया। The frontiers of Maratha expanded. और अगले कुछ लाइंस में ये लिखा हुआ है कहां कहां एक्सपैंड हुए। देखो ये लिखा हुआ है Rajasthan, Punjab, Bengal, Orissa, Karnataka, Tamil Nadu, Telugu countries in the south, these were not formally included in the Maratha empire. ये फॉर्मली इंक्लूड नहीं किए गए मराठा एम्पायर में, ऐसा नहीं कि इंक्लूड कर लिया हो गया हो क्या, but were made to pay tribute as a way of accepting Maratha sovereignty. आप हमारे अंदर मत आइए, पूरी तरह नहीं ले रहे हैं, लेकिन आप हमारी सॉवरेनिटी को एक्सेप्ट करिए, ये चीज बोला जा रहा है। ट्रिब्यूट पे करिए कि हाँ हम मराठा साम्राज्य को ट्रिब्यूट पे करते हैं। But were made to pay tribute as a way of accepting Maratha आप सॉवरेनिटी, क्या आप मराठा की संप्रभुता को आप मानते हैं, ये चीज आप बोलिए। एक्सपेंशन ब्रॉट इनॉर्मस रिसोर्सेज, जाहिर सी बात है बहुत रिसोर्सेज मिले, but it came at a price, लेकिन प्राइस कुछ लग गया, कुछ खोने के लिए कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। क्या खोया मराठाओं ने? These military campaigns also made other rulers hostile towards the Maratha. इससे बाकी मराठा के जो और रूलर्स थे वो भी यहाँ गुस्सा गए कि अरे क्या कर रहे हो यार, लड़ते चले जा रहे हो। As a result, they were not inclined to support the Marathas during the third battle of Panipat 1761. ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, यहाँ पर वो चीज यहाँ फिर से आ गया। सेवेंटी से battle of Panipat, third battle of Panipat तक देखोगे आते आते उनका सपोर्ट यहाँ पर इन मराठा और बाकी रूलर्स ने खो दिया। कौन कौन थे ये सब आपके वही वाले थे जो इनके वो थे, कॉन्फेडरेसी थी जो मराठाओं की। Along side unless military campaign चलते रहे, Marathas developed an effective administration. मराठाओं का इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन था, एक पॉइंट तो ये याद रखिएगा, ठीक है, बस यही पॉइंट याद रखने हैं, effective administration. Once conquest had been completed, एक बार कॉन्क्वेस्ट हो जाता था and Maratha rule was secure हो जाता था, तो फिर मराठा वहां पर रेवेन्यू डिमांड करते थे। Revenue demands were gradually introduced into taking local conditions into account. तो एक बार पहला तरीका क्या है कि भैया इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन करो, दूसरा इफेक्टिव हो गया तो रेवेन्यू डिमांड करो। दिस अलाउड, अब इससे क्या हुआ, agriculture was basically encourage and trade revived. तो भाई जाहिर सी बात है रेवेन्यू कैसे दे पाओगे जब आप एग्रीकल्चर को रिवाइव करोगे। पॉइंट नंबर थ्री इस पैराग्राफ का। This allowed the Maratha chiefs like Scindia, Gujarat में कौन, ग्वालियर में कौन थे, सिंधियाज, बड़ौदा में कौन थे, गायकवाड्स, नागपुर में कौन थे, भोसले। ये the resources to raise powerful armies. इससे क्या हुआ कि जो इनके और लोग थे, ठीक है ना, जैसे बताया ग्वालियर में कौन है, ग्वालियर में सिंधियाज थे, सिंधिया। नागपुर में कौन है, भोसले, भोसले, ठीक है। उसके अलावा बड़ौदा में कौन है, गायकवाड्स, गायकवाड़। तो ये सब जो है इनको ये ऑप्शन मिल गया, इनको अपनी आर्मी को पावरफुल करने का मौका मिल गया, ठीक है। गॉट चांस क्या, to strengthen army, to strengthen army, army को स्ट्रेंथन करने का इनके पास मौका आ गया, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, To raise powerful armies, Maratha campaigns into Malwa in 1720s did not challenge the growth and prosperity. Ujjain expanded under Scindias, Indore under Holkars. अब ये भी थे, ठीक है ना, यहां पर ये भी नाम आता है इनके साथ। इंदौर में कौन थे, इंदौर में कौन थे, होलकर्स थे। कौन थे, होलकर्स थे, ठीक है। By all accounts these cities were large and prosperous and functioned as an important commercial and cultural centre. भाई जाहिर सी बात है ना, मराठा ने अपना होल्ड स्ट्रांग कर लिया, होल्ड स्ट्रांग करने के बाद उन्होंने रेवेन्यू मांगना शुरू किया, एग्रीकल्चर प्रमोट किया ताकि लोग टैक्स दे पाए, रेवेन्यू दे पाए, ये सब करना शुरू कर दिया, ठीक है। The silk produced in the Chanderi region now found a new outlet in Poona and Maratha capital. Maratha capital कौन सी हो गई थी, पूना हो गई थी। Burhanpur, which had earlier participated in trade between Agra and Surat, now expanded its now expanded its hinterland to include Poona and Nagpur. मतलब कुल मिला के इस तरह से मराठाओं का जो सिस्टम है वो आगे बढ़ गया था। क्लियर हो गया, सिंपल है। एंड लास्ट चीज जो बची है दैट इज जाट्स। दो मिनट का और है, सुन लीजिए भाई। जाट जो है वो कैसे होंगे, देखिए यहां पर जाट जो है वो प्रॉस्परस एग्रीकल्चरिस्ट होते हैं, ठीक है। तो जाट्स में आप जाट, जाटों की बात करोगे तो जाट्स ने भी अपनी पावर को कॉन्सोलिडेट करना चाहा सेवनटीन्थ और दी एटीन सेंचुरी में, ठीक है। अब किसके लीडरशिप में, under the leadership of Churaman they acquired control over the territories जो कि दिल्ली के वेस्ट पे लाई करती है। आज भी जो आप देखोगे तो वेस्ट में हरियाणा का साइड आ जाता है, ठीक है। They इस टाइम तक they had begun dominating the region between the two imperial cities of Delhi and Agra. इनके बीच में इनका रूल आ गया था। For a while they became the virtual custodians of the city of Agra. तो ये इंपॉर्टेंट है कि भाई कौन कुछ टाइम मतलब फॉर द मतलब किस कौन वर्चुअल कस्टोडियन टाइप एक तरह से हो गया था इस टाइम पीरियड में आगरा का, वो हो गए थे जाट्स। जाट्स प्रॉस्परस एग्रीकल्चरिस्ट थे। टाउन जैसे पानीपत हो गया, बल्लभगढ़ हो गया, ये सब पड़ता है अगर आप आओगे, सब दिल्ली के अराउंड है, बल्लभगढ़ तो बहुत पास है। Panipat became an important trading centres होगा ये, ठीक है ना। Under Surajmal kingdom of Bharatpur emerged as the strong state. अब भरतपुर किसके अंडर था? सूरज मल के था, स्ट्रॉन्ग स्टेट निकला। When Nadir Shah sacked Delhi in 1739, many of the city nobles took refuge there. बहुत सारे लोग जो है सूरजमल के यहाँ पहुंच गए, ठीक है। His son, अब इसका सन कौन था? Jawahir Shah, had 30,000 troops of his own and hired another 20,000 Marathas and इतने Sikh troops to fight the Mughals. अब बताओ उसमें क्या क्या फ्लो चार्ट बनेगा? ये तो बहुत ऐसी चीज है ना जो आपको लाइन बाय लाइन पता होना चाहिए, रीड कर लो दिमाग में बैठ जानी चाहिए। जाटों का ऐसा हिसाब किताब था। वाइल द भरतपुर फोर्ट जो है was built in a fairly traditional style at ठीक है ना, at at Deeg the Jats built an elaborate Deeg at Deeg the Jat built an elaborate garden palace. अभी आपके कंस्ट्रक्शन काम बताए गए हैं कि ट्रेडिशनल स्टाइल में भरतपुर में एक फोर्ट बनाया गया और यहाँ पर आपको दीग में देखोगे तो यहाँ पर क्या किया गया, इलेबोरेट गार्डन पैलेस बनाया गया है, ठीक है। कहाँ? अंबर और आगरा में देखा जाता है, कंबाइनिंग द स्टाइल्स जो अंबर और आगरा में देखा गया है। Its buildings were modelled on architectural forms, ठीक है। ये सब चीजें यहाँ पर बताई गई जो शाहजहां के टाइम में जैसे हुआ करती थी उससे एसोसिएट करके, ठीक है ना। सो यही लिखा हुआ है कि it buildings were modelled on architectural forms first associated with royalty under Shahjahan. Clear है? तो जाट्स के बारे में ये बातें बोली गई, इससे ज्यादा और कुछ भी यहाँ पर इस चैप्टर में अब नहीं है। यही पूरी कहानी थी। उम्मीद है आपको ये कहानी पूरी समझ में आ गई होगी दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में। That's all for today from my side. पढ़ाई करिए, खूब मेहनत करिए। जय हिंद, जय भारत।